हेलो दोस्तों दोस्तों ये NATA के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो मैं यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट देखना है और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। कमेंट्स आप देते नहीं हो, इसका मुझे बहुत बुरा लगता है। तो दोस्तों हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि ऑर्गेनिक फॉर्म्स ऑर्गेनिक फॉर्म्स तक हम आए थे और यहाँ पर आपको दिख भी रहे हैं ऑर्गेनिक फॉर्म्स क्या क्या निकाले थे। अब हम नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे टेक्सचर। तो दोस्तों ये बहुत इम्पोर्टेंट है। टेक्सचर में और एक टाइप आता है, वो मैं बाद में जब वीडियो बनाऊंगा तब आपको बताने वाला हूँ। तो ये टेक्सचर, टेक्सचर कौन से कौन से टाइप के होते हैं? तो दोस्तों 15 16 टेक्सचर बेसिक टेक्सचर होते हैं, तो उसमें से कुछ मैं यहाँ पर निकाल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये टेक्सचर के लिए मैं एक बॉक्स बनाऊँगा और ये बॉक्स के अंदर आपको टेक्सचर निकाल के दिखाऊंगा। तो ये वर्टिकल लाइंस का टेक्सचर, इसको लाइन टेक्सचर भी बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लाइन लाइन से टेक्सचर बनता है। दोस्तों इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है, याद रखने हैं। और ये NATA के लिए जितने भी मैं टॉपिक लेने वाला हूँ सब इम्पोर्टेंट टॉपिक रहने वाले हैं। सब वीडियो आपको देखने हैं और पूरे देखने हैं और कमेंट्स ज़रूर करनी है। और भी आपको कोई वीडियो चाहिए तो वो भी आप बता सकते हो। तो ये नंबर वन यहाँ पर टेक्सचर का मैंने लिया है। नंबर वन ये लाइनिंग का टेक्सचर, ये वर्टिकल लाइन का टेक्सचर बना है, यहाँ पर आप देख सकते हो। नेक्स्ट जो है ये हॉरिजॉन्टल लाइन का टेक्सचर, तो यहाँ पर सब हॉरिजॉन्टल लाइंस आएंगे। तो जो भी टेक्सचर के टाइप में यहाँ बता रहा हूँ वो आप लिख लीजिएगा। नेक्स्ट जो रहेगा उसकी तरफ भी आपको देखना है किस तरह मैं बना रहा हूँ और टेक्सचर कैसे दिखते हैं ये भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट जो है यहाँ पर आप देख रहे हो ये नंबर थर्ड, ये नंबर टू था, ये नंबर थर्ड। तो यहाँ पर ये स्लैंटेड लाइन का टेक्सचर, हमने लाइन में स्लैंटेड लाइन देखे थे, उसी को लेकर हम यहाँ पर टेक्सचर बना रहे। तो ये एक टेक्सचर का टाइप है स्लैंटेड, या तो डायगोनल लाइन बोलते हैं इनको। तो ये लाइन का यूज़ आपको लाइंस ये टॉपिक में आपको देखने को मिलेगा, जो मैं इसके बाद और भी जो वीडियो बनाऊंगा तो उसके डिटेल में जब मैं ये वीडियोस डालने वाला हूँ तो वहाँ पर आपको इनके क्या मायने हैं ये लाइंस के, वो वहाँ पर आपको समझ में आएगा। और ये सारे वीडियोस आप अगर देखेंगे तो आपका अच्छे से स्टडी हो जाएगा। NATA के लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट वीडियोस यहाँ पर मैं बना रहा हूँ। तो ये डायगोनल लाइन या स्लैंटेड लाइन का टेक्सचर। नेक्स्ट है हैचिंग। तो हैचिंग में दो तीन टाइप्स आते हैं, उसमें से दो मैं यहाँ पर निकाल के दिखाऊंगा। तो हैचिंग का एक टाइप जो है यहाँ पर देख सकते हैं, इस टाइप में लाइंस, ये सारे वर्टिकल लाइंस मैं ले रहा हूँ और इसी को मैं क्रॉस लाइन करने वाला हूँ। तो ये इनको बोलता है, इनको बोलते हैं हैचिंग। तो इस तरह ये ये टेक्सचर बन जाएगा। इसको चेक्स भी बोल सकते हैं। ये हो गया हैचिंग, क्रॉस हैचिंग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक टेक्सचर का टाइप। यहाँ पर और दो टेक्सचर के टाइप मैं बताने वाला हूँ। ये टेक्सचर का टाइप कौन सा है ये आपको कमेंट्स में लिखना है। इसका नंबर है फाइव। फाइव नंबर का टेक्सचर मैंने कौन सा लिया है ये नंबर डाल के बोलना है कि नंबर फाइव ये टेक्सचर है। तो दोस्तों ये आपको ज़रूर कमेंट्स में इसका नाम बताना है, ये कौन सा टेक्सचर है। तो यहाँ पर आप टेक्सचर के टाइप देख रहे हो। तो दोस्तों फिफ्टीन सिक्सटीन बेसिक टाइप्स आते हैं, वो बेसिक टाइप में से मैं यहाँ पर आपको कुछ टाइप आपको उसकी जानकारी हो इसलिए यहाँ पर मैं निकाल के दिखा रहा हूँ। बाकी जो टेक्सचर, पूरे टेक्सचर मैं आने वाले वीडियोस में बताने वाला हूँ। तो ये टाइप कौन सा है ये आप मुझे ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट और यहाँ पर लास्ट टेक्सचर का टाइप मैं लेता हूँ और ये टाइप है, इसका नाम तो मैं बोल दूंगा यहाँ पर। तो ये जो टाइप है ये स्ट्रिपलिंग टाइप है, मतलब डॉट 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 से बनाया गया टेक्सचर। तो दोस्तों ये जो स्ट्रिपलिंग का टाइप है ये आप यहाँ पर देख रहे हो। तो दोस्तों इसी तरह ये कंप्लीट यहाँ पर किया जाएगा। तो ये इसको स्ट्रिपलिंग टेक्सचर बोलते हैं। ये नाम आप ज़रूर लिख लेना है, ज़रूर याद रखना है कि ये स्ट्रिपलिंग का टेक्सचर है, इसको स्ट्रिपलिंग टेक्सचर बोला जाता है। तो दोस्तों इसी तरह ये कंप्लीट हमें करना है और ये टेक्सचर को फिर से नाम बताता हूँ, स्ट्रिपलिंग टेक्सचर। तो दोस्तों नेक्स्ट टाइप देखते हैं, इसको टाइम बहुत लगेगा और उतना टाइम हमारा हम वेस्ट नहीं करेंगे। आपको समझ में आई ये बात, ऐसा मैं समझता हूँ। नेक्स्ट है कलर। तो दोस्तों कलर जो है इसमें कौन से कौन से कलर्स आते हैं ये यहाँ पर मैं दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे प्राइमरी कलर। तो प्राइमरी कलर में कौन से कौन से कलर आते हैं, तो प्राइमरी कलर में आता है ब्लू, Number one blue, red और येलो, रेड, नेक्स्ट आएगा ब्लू एंड येलो। तो ये हो गया प्राइमरी कलर। सेकेंडरी कलर, ये दो कलर जो मिक्स होते, कोई भी प्राइमरी कलर दो कलर मिक्स होके जो कलर बनता है उसको सेकेंडरी कलर कहते हैं। तो सेकेंडरी कलर कौन से कौन से हैं ये यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। सेकेंडरी कलर में रेड और येलो अगर मिक्स करते हैं तो वो होता है ऑरेंज। रेड और येलो का ऑरेंज हो गया। रेड और ब्लू ये दो कलर अगर मिक्स करते तो ये होता है वायलेट। और नेक्स्ट जो कलर है ब्लू और येलो, इसका बनता है ग्रीन। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये बात समझ में आए होंगे कि प्राइमरी कलर जो है उन्हीं दो कलर का मिक्सिंग से सेकेंडरी कलर बनते हैं। तो टर्शरी कलर जो है ये भी प्राइमरी और सेकेंडरी कलर के मिक्स करने से बनते हैं। वो मैं जो बाद में वीडियोस में डालूंगा उसमें आपको ये इसके डिटेल्स बताऊंगा कि टर्शरी कलर कौन से किस तरह होते हैं, एनालॉगस कलर किसको बोलते हैं, एनालॉगस कलर मीन्स क्या है, उसके बाद में कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स, कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स कैसे बनते हैं, कौन से कौन से होते हैं, उसके बाद में cool colours and warm colours. तो दोस्तों ये हम कलर का स्पेशल मैं जो वीडियो बनाऊंगा उसी में आपको ये सारी जानकारी डिटेल में देने वाला हूँ। इसलिए मैंने यहाँ पर प्राइमरी और सेकेंडरी कलर आपको बताए, बाकी जो है tertiary, analogous, complementary, cool colour and warm colour, तो ये कलर्स मैं आपको कलर व्हील के साथ बता दूंगा। तो नेक्स्ट देखते हैं स्केल, स्केल एंड प्रोपोर्शन। यहाँ पर क्या होता है, स्केल प्रोपोर्शन किसको बोला जाता है, तो इसके मैं टाइप भी आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी के लिए हम ये देख सकते हैं कि स्केल प्रोपोर्शन जो है ये, जैसा कि ये यहाँ पर मैंने एक सर्कल निकाला या इसको बॉल कह सकते हैं, उससे एक थोड़ा छोटा बॉल, उससे थोड़ा छोटा, उससे थोड़ा छोटा, उससे और छोटा, उससे और छोटा, उससे और छोटा। तो यहाँ पर ये जो शेप्स दिख रहे हैं इनके, ये जो फॉर्म्स या तो शेप जो भी बोलेंगे आप, तो यहाँ ये जितना बड़ा है उससे कुछ गुना ये छोटा है, इससे कुछ गुना ये छोटा है, या तो ऐसे ही बोल सकते हैं ये जितना छोटा है इससे थोड़ा कुछ गुना बड़ा है, ये बड़ा है। तो ये जो हो गया इसको हम स्केल बोलेंगे, स्केल प्रोपोर्शन। स्केल प्रोपोर्शन में और एक एग्जांपल मैं यहाँ दे सकता हूँ कि यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर निकाला, ये दूसरा स्क्वायर है, ये उससे बड़ा स्क्वायर है, ये इससे बड़ा स्क्वायर है। तो ये स्केल प्रोपोर्शन के ये टाइप हो गए। स्केल प्रोपोर्शन है साइज, तो उसमें आपको यहाँ पर आपको एक देखने को मिलेगा कि सपोज स्केल प्रोपोर्शन साइज में यहाँ पर एक इंसान मैंने निकाला, ये एक इंसान यहाँ पर मैं निकाला, और यहाँ पर आप देखेंगे तो उसी के साथ एक चिकन, तो एक ये स्केल प्रोपोर्शन का एक एग्जांपल मैं यहाँ आपको दे रहा हूँ। तो ये दोनों भी यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ऐसे अगर पिक्चर आपको दिखते हैं तो इसको स्केल प्रोपोर्शन साइज में आप बोल सकते हो। तो दोस्तों नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हम देखेंगे नंबर एट। यहाँ हमने स्केल प्रोपोर्शन देखा है। अभी वैल्यू ग्रेडेशन, ग्रेडेशन क्या होता है, तो यहाँ पर हम एक एग्जांपल लेंगे मोनोक्रोमेटिक। मोनोक्रोमेटिक तो मोनोक्रोमेटिक जो स्केल रहती है, मोनोक्रोमेटिक कलर्स रहते हैं, उस कलर को हम ग्रेडेशन बोलते हैं। जैसे कि कोई भी एक कलर, ह्यू कलर अगर लिया, ओरिजिनल कलर अगर लिया, उसके अंदर आप यहाँ पर और इस साइड में अगर आप वाइट मिक्स कर, करते चलते, वाइट कलर मिक्स करते जाएंगे तो यहाँ पर सबसे लाइट मतलब वाइट कलर दिखेगा ये कलर का। जो ह्यू कलर है, सपोज ब्लू होगा तो ब्लू का सबसे लाइट कलर इधर आएगा, लाइट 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 होते होते, और ये साइड में ब्लैक कलर मिक्स करेंगे तो ये साइड में इसको इस साइड में डार्क कलर मिलेगा, सबसे ब्लैक कलर ये साइड में मिलेगा। तो इसको कहते हैं टिंट, टिंट्स। एंड जो ब्लैक कलर मिक्स होता है ह्यू कलर में, उसको बोलते हैं शेड्स। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये साइड में आएंगे लाइट वैल्यू और ये साइड में आएंगे डार्क वैल्यू, इसको हाई वैल्यू भी बोलते हैं। इधर लाइट वैल्यू आएंगे जिस साइड में वाइट वाइट मिक्स होगा, इधर हाई वैल्यू बोलेंगे जिस साइड में ब्लैक मिक्स होते जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस साइड में ब्राइट कलर दिखेगा, इस साइड में डार्क कलर नज़र आएंगे। जिस साइड में ब्लैक है उस साइड में डार्क कलर, जिस साइड में वाइट है उस साइड में लाइट कलर, ब्राइट कलर। तो दोस्तों एक लास्ट टॉपिक हम देखेंगे, स्पेस, स्पेस एंड मास। तो स्पेस जो है यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं एक एग्जांपल देता हूँ, उससे समझ में आ जाएगा। स्पेस के लिए ये अगर कोई चीज़ है तो ये खाली जो जगह दिख रही है यहाँ पर इसको हम स्पेस बोलेंगे। तो ये हो गया स्पेस और ये हो गया मास। तो स्पेस आपको समझ में आया होगा ऐसा मैं समझता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो जो टॉपिक लिए हैं उसके अच्छे से स्टडी करो, समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो रिपीट आप देख सकते हो और लिख भी सकते हो। तो जो जो क्वेश्चंस मैंने इसमें पूछे हैं वो आपको कमेंट्स में बताना है कि उसके आंसर क्या है, और वीडियो कैसा लगा ये कमेंट्स में आप ज़रूर लिखना है, ज़रूर बताना है। तो चलो दोस्तों चलते हैं। Thank you, thank you very much.